नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PathFinder पर। तो I am sure कई बार आप लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा, in fact if not you, आपके घर पे किसी ना किसी ने एक्सपीरियंस किया होगा कि अगर हम लोग होम लोन लेने का जो प्रोसेस है उसको शुरू करते हैं तो वो काफी ज्यादा एक लंबा चौड़ा प्रोसेस होता है। शुरुआत में आपको कई सारे डॉक्यूमेंट्स हैं उनको इकट्ठा करना पड़ता है, कई सारे आपके बैंक अकाउंट्स के स्टेटमेंट्स हैं उनको इकट्ठा करना पड़ता है, एंड फाइनली वो सारी की सारी चीजें इकट्ठी करके आप अपने बैंक के पास जाते हैं कि मुझे ये वाला लोन दे दीजिए, एंड then वो वाला बैंक आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेगा, उसमें कोई दिक्कत आती है तो वो डॉक्यूमेंट्स आपको वापस कर दिए जाते हैं, एंड then उसके बाद आप उसको रीवेरीफाई करवाते हैं, एंड उसके बाद जाकर आपको शायद होम लोन वहां पे अवेलेबल हो जाता है। ऑल इन ऑल जो भी इंसान यहाँ पे कोशिश करता है होम लोन लेने की, उसके लिए ये प्रोसेस काफी ज्यादा आर्डुअस, काफी ज्यादा टायरसम बन जाता है। ऐसा मान लीजिए इसी पर्टिकुलर प्रोसेस को आसान करने के लिए आज की डेट में इंडिया में एक नया फ्रेमवर्क है जिसको कि आरबीआई के द्वारा अब अनुमति दे दी गई है। ये वाला जो फ्रेमवर्क है दोस्तों, this is popularly being called as the account aggregator system. और बेसिकली ये चीज हाल ही में सुर्खियों में आई थी because of this particular news. आज से लगभग सात आठ दिन पहले की बात है, अगस्त छब्बीस की बात है। फोनपे के नाम से कंपनी है, I am sure आपने नाम सुना होगा, इसकी ऐप को भी यूज किया होगा। फोनपे को इन प्रिंसिपल अप्रूवल दिया गया था आरबीआई के द्वारा in order to operate as an account aggregator. Now ये एक इतनी बड़ी रेवोल्यूशन मानी जा रही है भारत के अंदर, जिस तरीके से भारत ने पूरे के पूरे पेमेंट्स के इकोसिस्टम को रेवोल्यूशनाइज कर दिया था यूपीआई के द्वारा, उसी तरीके से ऐसा कहा जा रहा है कि भारत में आगे जाकर जो lending का इकोसिस्टम है, जो क्रेडिट एक्सेस का इकोसिस्टम है, वो इस अकाउंट एग्रीगेशन की वजह से काफी ज्यादा बदलने वाला है। तो इसी चीज के बारे में चर्चा करने वाले हैं आपके साथ इस वीडियो में कि एग्जैक्टली ये account aggregator system होता क्या है, किस तरीके से ये काम करता है, इसके क्या-क्या फायदे होने वाले हैं आगे जाकर कई सारे इंडियंस को, और इसका क्या यहाँ पे योगदान रहने वाला है फाइनेंशियल इंक्लूजन में, वित्तीय समावेश में। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से अथवा मेरे पर्सनल टेलीग्राम चैनल के माध्यम से भी। Also you can join with me on various social media channels and on the Unacademy app using this particular handle. Also बताना चाहूंगा दोस्तों, कई सारे जो आपके Unacademy के कॉम्बो के प्राइजेस हैं वो बढ़ने वाले हैं पंद्रह सितंबर से। यदि आप लोग अपनी UPSC CSE की तैयारी को बहुत ही बेहतर, बहुत ही स्ट्रक्चर्ड तरीके से करना चाहते हैं लाइव कोर्सेज के साथ और ऑप्शनल सब्जेक्ट्स के साथ, तो आपके लिए कॉम्बो का subscription is one of the best places जहां पर जाकर आप अपनी तैयारी को शुरू कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर आप लोग यहां पर ये वाला कोड यूज करते हैं ANIUPSC, तो आपको मेरी पर्सनल गाइडेंस के साथ साथ यहां पे कई सारे डिस्काउंट्स भी ऑफर होंगे and we will also be adding you to the personalised WhatsApp group, जहां पर आके आप अपने डाउट्स हमसे कभी भी पूछ सकते हैं। राइट, So as you can see over here, UPI movement for lending कहा जा रहा है इसको, account aggregator system to go live today, यानी कि ये 2 सितंबर की बात है जिस दिन account aggregator system India में कई सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि आपको इस चीज को ऑफर करना शुरू कर चुके हैं। नाउ इमेजिन करिए कि आपको एक नया घर लेना है। ऑब्वियसली काफी लंबे टाइम से आप इसकी प्लानिंग कर रहे थे, लेकिन जब आप इस नए घर के लिए एक होम लोन ढूँढने की कोशिश करते हैं तब जाके आपको मालूम पड़ता है कि आपको कई सारे यहाँ पे दस्तावेज देने पड़ेंगे। उसके बाद आपकी एलिजिबिलिटी यहाँ पे असर्टन होगी एंड फाइनली उसके बाद जाकर आपको ये वाला अमाउंट जो है वो सिक्योर करवाया जाएगा। नाउ ऑब्वियसली कोई भी नॉर्मल इंसान होगा वो सारे के सारे इन डॉक्यूमेंट्स को इकट्ठा करने के टाइम पे काफी ज्यादा थक जाता है। फिर भले वो यहाँ पर लोन लेना चाहता हो, फिर भले वो यहाँ पे इंश्योरेंस लेना चाहता हो, फिर भले वो यहाँ पे किसी प्रकार की भी वित्तीय सेवा को एक्वायर करना चाहता हो, ये सारे के सारे जो प्रोसेसेस होते हैं जनरली काफी ज्यादा टायरसम, काफी ज्यादा आर्डुअस होते हैं। यहीं पर आता है दोस्तों Account Aggregator का सिस्टम। मान लीजिए कि आपको अपने घर के कंफर्ट से बैठे-बैठे ये सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो अवेलेबल करवा दिए जाएँ एंड मोर इंपॉर्टेंटली वो वाले डॉक्यूमेंट्स आप अपने उस पर्टिकुलर बैंक के साथ शेयर कर सकें जो कि आपको लोन देने वाला है। तो आपके सामने है, what if you had the option of sitting in the comfort of your home and granting the consent to a third party to digitally share your account statements and other documents with the institution which is granting you the loan. और इस केस में आपको खुद को एक्चुअली वो डेटा इवन देखने की भी आवश्यकता नहीं है। आपने क्या किया कि यहाँ से आपने डॉक्यूमेंट्स को इकट्ठा किया, ये आप खुद हैं, ठीक है, और उसके बाद आपने आगे जाके ये जो आपको लोन देने वाला इंस्टीट्यूशन है उसके साथ इन डॉक्यूमेंट्स को शेयर कर दिया। लेकिन इस पूरे के पूरे प्रोसेस में एक्चुअली आपको डॉक्यूमेंट्स देखने की भी आवश्यकता नहीं पड़ी। इस पूरे के पूरे चीज को कहा जाता है अकाउंट एग्रीगेशन। अभी मैंने काफी एक सिंपल, काफी एक क्रूड तरीके से आपको समझाया है, इसको थोड़ा और समझेंगे आगे जाकर। इनफैक्ट आपको बोलना चाहूँगा कि इवन दो आज की डेट में बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं जो कि इसको लेकर अप्रूवल ले चुकी हैं, लेकिन ये वाला जो फ्रेमवर्क था आरबीआई के द्वारा, इसको अनुमति दे दी गई थी आज से 5 साल पहले। वो अलग बात है कि इसको एक बड़े पैमाने पर अडॉप्ट नहीं किया गया था, लेकिन फिर भी कई सारे सोर्सेस के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि अप्रॉक्सीमेटली 6000 लोग हैं जो कि ऑलरेडी अकाउंट एग्रीगेशन के सिस्टम को इस्तेमाल कर चुके हैं और उन्होंने इस पर्टिकुलर एग्रीगेशन के सिस्टम का इस्तेमाल करते हुए अपने 7000 अकाउंट्स हैं जिसको कि ऑलरेडी लिंक भी कर लिया है। एग्जैक्टली क्या है इसको समझ लेते हैं। देखिए नॉर्मली क्या होता है कि मैं कोई भी एक नॉर्मल इंसान को उठा लेता हूं, लेट से उस नॉर्मल इंसान का नाम है एम। ये वाला जो नॉर्मल इंसान है इसके कई सारे बैंक अकाउंट्स होंगे। मान लीजिए इसका बैंक अकाउंट एक है, बैंक अकाउंट दो है, एक एसबीआई में है और दूसरा मान लेते हैं किसी प्राइवेट बैंक लेट से एचडीएफसी में है। इसके बाद इसका प्राइवेट बैंक के और पब्लिक सेक्टर बैंक के अकाउंट के अलावा एक और अकाउंट होगा जहां पर कि ये अपने म्यूचुअल फंड्स को सेव करता होगा। इसके अलावा इसका एक और अकाउंट होगा जहां पर इसका कोई इंश्योरेंस पॉलिसी चलती होगी, मान लेते हैं एलआईसी में होगी। इसके बाद इसका एक और आधा कोई अकाउंट होगा जहां पर इसका कोई शायद पेंशन फंड भी चल रहा होगा। नाउ इमेजिन करिए, ये तो मैंने केवल एक नॉर्मल इंसान के केस में बोला है जिसके पास केवल ये पांच अकाउंट्स हैं। ये पांचों के पांचों अकाउंट्स के कुछ ना कुछ अकाउंट स्टेटमेंट्स हैं जो कि इसको इकट्ठे करने पड़ेंगे, राइट। और केवल इतना ही नहीं, कई बार कई सारे लोगों के कई सारे अन्य फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइडर्स भी होते हैं जिसके अगेन उसको स्टेटमेंट्स लेने पड़ते हैं। आज की डेट में कई सारी ऐसी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स आ गई हैं, for example sovereign gold bond हुआ, फॉर एग्जाम्पल आपके इक्विटी फंड्स हुए, काफी सारी चीजें आ गई हैं। मोर इंटरेस्टिंगली एंड मोर यहाँ पे सरप्राइजिंगली क्या होता है कि हर तरह की चीज के ऊपर आपको अलग तरीके से लॉगिन करना पड़ता है, अलग तरीके का प्लेटफॉर्म होता है, काफी दिक्कत वाली बात होती है। यानी कि इतनी सारी चीजें हैं, हर चीज का आपको पासवर्ड याद करना पड़ेगा, हर चीज का आपको लॉगिन करने का प्रक्रिया याद करनी पड़ेगी। It becomes a very very tiresome process just in order to access your own accounts. Imagine ये आपके खुद के अकाउंट्स हैं, लेकिन इनको एक्सेस करना आपके लिए काफी मुश्किल साबित होता है। और यहीं पे आता है दोस्तों Account Aggregator का सिस्टम। आपके जो ये मल्टीपल अकाउंट्स हैं इनको एग्रीगेट करके, मान लीजिए कोई आपकी एप्लीकेशन है जो कि आपको ये सारी की सारी चीजें एक ही जगह पे ऑफर कर रही हो, इस चीज को कहा जाता है Account Aggregator. यानी कि आपका जो ये इतना बड़ा मुद्दा बन चुका है, ये क्या करता है कि शेयरिंग ऑफ डेटा को इजी करता है, सिंगल प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड करता है। इन एसेंस हम ये कह सकते हैं कि Account Aggregator बेसिकली एक टेक्नोलॉजी सर्विस प्रोवाइडर होता है जो कि एक कस्टमर की इंफॉर्मेशन को शेयर करता है उन संस्थानों के साथ जो कि इस पर्टिकुलर डेटा का इस्तेमाल करना चाहते हैं। एंड मोर इंपॉर्टेंटली इसमें सारी की सारी चीजें होती हैं डिजिटली, यानी कि आपको किसी भी तरह के पेपर का प्रिंट आउट लेने की भी आवश्यकता नहीं है। और क्योंकि डिजिटली होती हैं, इसका मतलब कि इसके ऊपर डिजिटल सिग्नेचर होगा, जिसके साथ ही में इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट की ऑथेंटिसिटी को भी वेरीफाई करवाया जा सकता है। अब इसको थोड़ा और अच्छे तरीके से समझ लेते हैं in some more technical language. जो आपका Account Aggregator है दोस्तों, ये एक्ट करेगा लाइक एन इंटरमीडियरी, यानी कि ये केवल और केवल आपका एक बिचौलिया का काम कर रहा है। पूरे के पूरे इकोसिस्टम में Account Aggregator के अलावा फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के यूजर्स भी होंगे और फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के प्रोवाइडर्स भी होंगे। FIUs basically stand for financial information users and FIPs basically stand for financial information providers. अब ये फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के यूजर्स कौन-कौन हो सकते हैं? इट कैन बी कोई भी बैंक हो सकता है जो कि आपको लोन देने वाला है, जिसको कि आपकी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन चाहिए। और फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का प्रोवाइडर कौन होगा? प्रोवाइडर यही सारी चीजें होंगी जो भी आपका जहां पर भी बैंक अकाउंट है, ये वाला बैंक अकाउंट एसबीआई वाला, एचडीएफसी वाला, म्यूचुअल फंड वाला, इंश्योरेंस वाला, पेंशन फंड वाला।
यानी कि ऑलमोस्ट सिमिलर चीजें, जो चीजें आपकी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन की यूजर्स हैं, ऑलमोस्ट वही चीजें आपकी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के प्रोवाइडर्स हैं। It can be a bank also, it can be an asset management company also, it can be कोई pension fund as well. Now होता क्या है कि ये वाली चीजें, इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है कि केवल एक चीज आरबीआई ने यहां पर कही है, कोई भी यहां पर एफआईयू हो, कोई भी यहां पर एफआईपी हो, वो इन चारों के चारों जो इंडिया में रेगुलेटर्स हैं फाइनेंशियल सेक्टर में, इसके साथ किसी ना किसी के साथ रजिस्टर्ड होना जरूरी है। आरबीआई, सेबी, आईआरडीएआई या फिर पीएफआरडीए। अगर वो रजिस्टर्ड नहीं है उस केस में वो इस पूरे के पूरे इकोसिस्टम का हिस्सा नहीं बन पाएगा। दोस्तों ये आपके सामने हमने एक सिंगल वर्कफ्लो के माध्यम से समझा दिया है कि एग्जैक्टली Account Aggregator होता क्या है। ये देखिए, ये आपका क्या है, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का प्रोवाइडर है। It can be a bank, it can be a GST platform also, it can be government e market place also, it can be mutual fund house, it can be insurance provider. इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने सारा का सारा डेटा जो है ये प्रोवाइड कर दिया किस चीज को, ये प्रोवाइड कर दिया Account Aggregator को। मान लेते हैं कि आज की डेट में Account Aggregator आपका फोन पे है। फोन पे ने क्या किया, फोन पे ने आपसे लिया कंसेंट कि क्या आप इस पर्टिकुलर डेटा को वेरीफाई करते हैं, क्या आप इस पर्टिकुलर डेटा को आगे शेयर करना चाहते हैं। तो जी हां, आपने बोल दिया yes I want to share it with so and so bank, जिससे मुझे अपना होम लोन के लिए लोन लेना है। तो आगे जाके आप देखिए फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के यूजर्स कौन है। It can be a lender जो कि बैंक हो सकता है, it can be NBFC also, for example Muthoot finance वगैरह जैसी कई सारी कंपनीज हैं जो कि आपको आज की डेट में, अ, लोन प्रोवाइड करती हैं। It can be personal finance management, केवल ये चीज लोन तक सीमित नहीं है, आपको इस पर्टिकुलर डेटा के आधार पे किसी और चीज का फायदा उठाना है तो वो भी आपको मिल सकता है। It can be robo adviser. कई सारी चीजें हैं, कई सारी फाइनेंशियल सेवाएं हैं जो कि आपको अवेलेबल हो सकती हैं, प्रोवाइडेड ये सारा का सारा डेटा आपके पास अवेलेबल हो। नाउ अगर आप ध्यान से देखेंगे, ये तो केवल आज की बात है कि फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर्स के केस में ये वाली चीजें आपको यहां पर दी जा रही हैं। आगे जाकर इसमें ऐसा भी कहा जा रहा है कि there will be something called as कि कई सारे लोग अपने छोटे-छोटे बिल्स को भी अपलोड कर पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आज की डेट में अंदाजा लगाइए कि कोई इंसान है जो कि विलेज में है ना, उसको क्रेडिट की सुविधा यहां पे उपलब्ध करवानी है, लेकिन उसके पास लोन लेने के लिए किसी प्रकार का दस्तावेज उपलब्ध नहीं है। मान लेते हैं उसके पास बैंक अकाउंट तो है और कोई भी चीज अवेलेबल नहीं है, और यह भी मान लेते हैं कि उसके बैंक अकाउंट में पैसा बहुत ही कम है, यानी कि उसकी हिस्ट्री हमें जानने का कोई बहुत अच्छा सोर्स अवेलेबल नहीं है। उस केस में क्या होगा, वो इंसान ये कहेगा कि मैं अपने घर के बिजली का बिल तो भरता हूं या फिर मैं अपने फो-, मोबाइल फोन का बिल तो भरता हूं, उसके माध्यम पे क्या आप मुझे कोई लोन दे सकते हैं। तो इन सब चीजों की भी बातचीत करे जाने का प्रोसेस शुरू कर दिया गया है कि किस तरीके से ऐसे लोग जो कि इलिटरेट हैं, जो कि रिमोट एरियाज में रहते हैं, उनको भी हम किस तरीके से इस पूरे के पूरे क्रेडिट के इकोसिस्टम में इंक्लूड कर सकते हैं। वहां पर भी आपका Account Aggregator काफी बड़ा रोल प्ले करने वाला है। खैर वो आगे की बातें हैं, लेकिन I am sure आपको समझ आ चुका होगा कि ये Account Aggregator का सिस्टम असल में काम कैसे करता है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आता है आपका कंसेंट, और उसके बाद आती हैं ये वाले प्रोवाइडर सर्विसेज और ये वाली आती हैं आपकी User services. Now as I told you, consent and data security को यहाँ पे काफी ज्यादा प्राइमेसी दी गई है कि पूरा का पूरा जो डेटा है it is being shared via the AA, it is encrypted, यानी कि उसके ऊपर पासवर्ड लगा हुआ है। Additionally you can choose the accounts you wish to link and select the ones you need to share with an FIU. For example, मान लीजिए आपको ये लगता है कि मेरे केवल इसी पर्टिकुलर बैंक स्टेटमेंट के आधार पर मुझे ये वाला बैंक लोन दे देगा, तो आप बाकी का डेटा उसके साथ शेयर क्यों करेंगे? या फिर मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपको लगता है कि आपका जो जमा पूंजी है वो म्यूचुअल फंड के पास इतनी है कि केवल इसके आधार पर ही आपको यहाँ पे लोन मिल जाएगा, तो आपको बाकी और किसी भी बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट वहां पे शेयर करने की आवश्यकता नहीं है। यानी कि आपको सिलेक्टिवली अगर आप यहाँ पे करना चाहते हैं काम, वो भी आप कर सकते हैं। यानी कि डिपेंडिंग अपॉन योर रिक्वायरमेंट आपके लिए टेलर्ड सोल्यूशन यहां पर अवेलेबल हो सकता है thanks to the account aggregator system. ये सारी की सारी चीजें हैं जो कि ये वाला सिस्टम आपको ऑफर करता है। अगर हम इसके एडवांटेजेस की बात करें, डॉक्टर आर एस शर्मा है, काफी विख्यात ब्यूरोक्रेट हैं इंडियन गवर्नमेंट के, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के सीईओ भी आज की डेट में यही हैं। इन्होंने इस चीज का यहां पे जिक्र किया। इन्होंने कहा there are people who don't have access to credit because they don't have any credit history. मैंने आपको उदाहरण दिया था उस पर्टिकुलर इंसान का जिसके पास केवल अपने मोबाइल फोन का बिल है। तो ऐसे लोगों को जिनको कि हम लोग माइक्रो क्रेडिट अवेलेबल करवाना चाहते हैं, उनके लिए कॉस्ट ऑफ ट्रांजैक्शन आज की डेट में काफी हाई है, राइट। अगर हम एए को लेकर आ जाते हैं तो उन पर्टिकुलर लोगों के लिए इस तरह की चीजें काफी ज्यादा आसान हो सकती हैं और यहाँ पे कॉस्ट ऑफ ट्रांजैक्शन भी काफी कम हो सकती है। इतना ही नहीं, यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस है ये रेवोल्यूशनाइज कर देगा और डेमोक्रेटाइज कर देगा lending के इकोसिस्टम को। यानी कि आज की डेट में कई सारे लोग जो कि इस इकोसिस्टम का हिस्सा नहीं है या फिर नहीं बन पा रहे हैं, उनको यहां पर मौका मिलेगा इसका हिस्सा बनने का। एक और यहाँ पे इंसान है, सेतु के नाम से एक फिनटेक स्टार्टअप है, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में स्टार्टअप है। इसके को फाउंडर हैं साहिल किनी। इन्होंने कहा था कि जो चीज पेमेंट्स के लिए यूपीआई ने करी थी वो चीज आज की डेट में डबल ए करने वाला है क्रेडिट के इकोसिस्टम के लिए, lending के इकोसिस्टम के लिए। यानी कि जितने बड़े पैमाने पर एक बड़ी रेवोल्यूशन आई थी पेमेंट्स में, आज की डेट में अगर आप चाहें तो कहीं पर भी जाकर क्यूआर कोड के माध्यम से स्कैन करते हुए अपनी पेमेंट को कर सकते हैं। ऑलमोस्ट सिमिलर चीज कल को होने वाली है डबल ए के माध्यम से आपके lending के पूरे के पूरे सेवाओं के लिए। एक और इंसान है जिनका नाम है बीजी महेश, ये भी को फाउंडर सीईओ हैं सहमति के। इन्होंने यहां पर यह कहा है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो समय है वो कम होने वाला है। और केवल इतना ही नहीं, आज की डेट में कई सारी फाइनेंशियल सेवाएं हैं जो कि आप अवेलेबल करवाना चाहते हैं लेकिन अवेलेबल नहीं करवा पा रहे हैं, वो सारी की सारी चीजें भी अब यहां पर आपके सामने देखने को मिल जाएंगी। So there are lots of advantages जो कि आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन as usual because we are UPSC students, तो हमें थोड़ा देखना पड़ता है कि क्या इसमें कुछ चैलेंजेस भी हैं। तो जी हाँ, कुछ कुछ चैलेंजेस भी सामने आए हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि ऑनबोर्डिंग ऑफ कस्टमर्स उतना ज्यादा आसान नहीं होने वाला है, यानी कि जितना आसान यूपीआई के केस में हुआ था, क्योंकि यूपीआई क्या है, ऑलमोस्ट हर इंसान को चाहिए होता है, लेकिन क्या लोन हर इंसान को चाहिए होता है? तो यहां पर जो ऑनबोर्डिंग ऑफ कस्टमर्स है वो काफी स्लो और काफी ग्रेजुअल होने वाली है। दूसरी चीज, जितनी तेजी से यूपीआई का स्केलिंग अप हुआ था, क्या उतनी तेजी से यहाँ पर इस पर्टिकुलर नए डबल ए इकोसिस्टम का स्केलिंग अप हो पाएगा या नहीं? इट विल डिपेंड अपॉन कि कौन सी कौन सी कंपनीज यहाँ पे आ रही हैं, वो किस किस प्रकार के कैशबैक्स शुरू में दे रही हैं। याद कीजिए जब यूपीआई आया था काफी बड़े बड़े लेवल पे कैशबैक्स को दिया जा रहा था, तो ये सब चीजें अट्रैक्ट करने के लिए कस्टमर्स को लानी पड़ेंगी। अनलेस ये सब नहीं होगा तब तक इसका एक बड़े लेवल पर स्केलिंग अप देखना मुश्किल है। बट अगेन अभी शुरुआत है, देखते हैं आगे क्या होता है। फिलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि आपको पूरा का पूरा जो कॉन्सेप्ट है डबल ए का वो समझ आ चुका होगा। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा, हमारी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज चल रही है जिसका नाम है टारगेट यूपीएससी 2021। इसके सारे के सारे लिंक्स नीचे ANIUPSC Library आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा Unacademy के ऑफर्स को अवेल करना ना भूलें। आपको मैं बता चुका हूं कॉम्बो ऑफर चल रहा है जिसके की एनुअल प्राइस हाइक होने वाला है ऑन द फिफ्टींथ ऑफ सितंबर। तो जल्द ही जाएं और इस सब्सक्रिप्शन को अवेल करें। इसमें आपको नए बैचेस मिलेंगे और मेरे द्वारा भी ये सारे के सारे बैचेस अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। Do enroll in the combat on the coming Sunday using my code ANIUPSC. With that, I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.